My dear WhatsApp user, आज की इस वीडियो में हम व्हाट्सएप के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि टॉपिक है WhatsApp group. दोस्तों, इस वीडियो में हम कवर अप करने वाले हैं कि WhatsApp group किस प्रकार से बनाया जाता है और WhatsApp group में कौन-कौन से सेटिंग्स होती है, जिन सेटिंग्स के बारे में हम लोगों को पता ज़रूर से होना चाहिए। अब हमारे इस दर्शक में से बहुत ऐसे दर्शक होंगे जिन लोगों को ऑलरेडी पहले से पता होगा कि WhatsApp group किस प्रकार से बनाया जाता है और WhatsApp group में कौन-कौन से सेटिंग्स होते हैं। तो उन लोगों के लिए मैं एक बात पहले ही क्लियर कर देता हूं, अगर आप लोग भी ये वीडियो को शुरू से एंड तक देखिएगा तो आपको 100% बहुत ऐसे इन्फॉर्मेशन, बहुत ऐसे जानकारी है जो कि बिल्कुल न्यू है और आपको वो चीज़ आपको बिल्कुल भी पता नहीं होगा। तो प्लीज़ इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर देखें और अपने व्हाट्सएप के नॉलेज को बढ़ाएं। तो चलिए अपने WhatsApp group के इन्फॉर्मेशन को आगे बढ़ाते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम जानते हैं कि हम किस प्रकार से अपने व्हाट्सएप में एक नए ग्रुप को क्रिएट कर पाएंगे, बना पाएंगे। उस तो उसके लिए सबसे ऊपर यहाँ पे आपको थ्री डॉट देखने को मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद से यहाँ पे आपको सबसे ऊपर न्यू ग्रुप का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो इस पे आपको न्यू ग्रुप पे ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद से आप अपने ग्रुप में जितने भी लोगों को लेना चाहते हैं, जितने भी मेंबर को लेना चाहते हैं, उस सभी मेंबर को यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पे आप ज़्यादा से ज़्यादा 1023 लोगों को सेलेक्ट कर सकते हो, यानी 1023 लोगों को यहाँ पे आप ऐड कर सकते हो इस एक ग्रुप में। तो आप जिन जिन लोगों को सेलेक्ट करना चाहते हैं उन लोगों को सेलेक्ट करने के बाद से यहाँ पे आपको एक ग्रीन में यहाँ पे एरो देखने को मिलेगा, इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप अपने ग्रुप का जो भी नाम रखना चाहते हो उस नाम को यहाँ पे आपको लिख देना है। जैसा कि यहाँ पे मैं टेस्ट ग्रुप लिख दिया। उसके बाद से यहाँ पे आपको कैमरा वाला आइकन पे क्लिक करके यहाँ पे आप अपने ग्रुप का एक प्रोफाइल पिक्चर को यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पे एक किसी भी फ़ोटो को यहाँ पे लेता हूँ और उसके बाद से यहाँ पे आपको चेक मार्क्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इस पे आप जैसे क्लिक करिएगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो ग्रुप है बन करके रेडी हो चुका है। अब आपके ग्रुप में जितने भी मेंबर्स है, जितने भी मेंबर्स है, जितने भी लोग हैं, वो ईज़िली इस ग्रुप में जो भी कुछ भेजना चाहते हैं, जो भी कुछ मैसेज करना चाहते हैं, वो ईज़िली कर पाएंगे।
अब दोस्तों, अगर आप अपने ग्रुप के सब्जेक्ट को, टाइटल को, उसके टॉपिक को चेंज करना चाहते हो तो उसको आप किस प्रकार से कर पाओगे, चलिए आप उसको जानते हैं। उसके लिए सबसे पहले यहाँ पर आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है, ग्रुप इन्फॉर्मेशन पे आना है। उसके बाद से फिर से यहाँ पे आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं चेंज सब्जेक्ट का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। इस पर क्लिक करके आप अपने ग्रुप के नाम को, अपने ग्रुप के सब्जेक्ट को यहाँ पे आप चेंज कर पाओगे। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके जो सब्जेक्ट था, इसका जो नाम था ग्रुप का, वो यहाँ पे चेंज हो चुका है।
अब चलिए ये देखते हैं कि इस ग्रुप में कौन-कौन से सेटिंग्स होती है। इन सभी ए टू जेड सेटिंग्स के बारे में यहाँ पे हम कवर अप करते हैं, डिटेल्स में जानकारी लेते हैं।
तो यहाँ पे आपको सबसे ऊपर यहाँ पे एक थ्री डॉट देखने को मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर आपको सबसे फर्स्ट ऑप्शन मिल रहा है ग्रुप इन्फो का, इस पे आप क्लिक करके आप ग्रुप के बारे में डिटेल्स जान सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये प्रोफाइल पिक्चर हो गया इस ग्रुप का, उसके नीचे यहाँ पे ग्रुप का नाम लिखा हुआ आ रहा है। उसके नीचे यहाँ पे आपको एक ऑडियो कॉल का एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है। इस ऑडियो कॉल पर आप जैसे क्लिक करेंगे उसके बाद से कॉल ग्रुप पे जैसे क्लिक करोगे तो आपके ग्रुप में जितने लोग होंगे सभी के पास कॉल जाएगा और सभी लोग एक साथ ईजिली बातें कर पाएंगे। सेम वैसे ही यहाँ पे एक वीडियो कॉल का एक ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पे क्लिक करके आपके ग्रुप में जितने भी मेंबर हैं सभी के साथ आप एक साथ बात कर पाओगे। तो उसके बाद से यहाँ पे एक और ऑप्शन आपको देखने को मिलता है एड का, तो इस पे क्लिक करके आप अगर आप चाहते हैं किसी और नए लोगों को इस ग्रुप में ऐड करने के, तो उन लोगों को आप इजीली सेलेक्ट करके आप अपने ग्रुप में ऐड कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे आपको सर्च का एक ऑप्शन देखने को मिलता है। इस सर्च वाले ऑप्शन पे जा करके आप जिस भी मैसेज को सर्च करके खोजना चाहते हो उस मैसेज को जैसे खोजिएगा तो वहाँ पे वो येलो टाइप के यहाँ पे दिखाई देगा। जैसे कि एग्जांपल के लिए मैं यहाँ पे आपको करके दिखाता हूँ। सर्च बॉक्स में जा करके यहाँ पे मैं ओके लिखूँगा, ठीक है। अब मैं जैसे ओके लिख करके यहाँ पे सर्च किया तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस ग्रुप में, इस ग्रुप के चैट में जितने भी सारे चैट था उसमें से यहाँ पे जो ओके वाला चीज़ है वो हाईलाइट हो चुका है, यहाँ पे येलो कलर के आ चुका है। तो कुछ इस प्रकार से आप अपने ग्रुप के चैट को या मैसेज को कुछ इस प्रकार से सर्च करके देख सकते हो। उसके बाद से यहाँ पे आपको नीचे एड ग्रुप डिस्क्रिप्शन का एक ऑप्शन देखने को मिलता है। इसमें आप अपने ग्रुप के बारे में कुछ समझाना चाहते हो, कुछ भी लिखना चाहते हो, डिस्क्रिप्शन में आप लिख करके सेव कर सकते हो। एग्जाम्पल के लिए मैंने इस पे हेलो लिख दिया, उसके बाद से ओके वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो ये क्या होगा कि आपके ग्रुप का जो डिस्क्रिप्शन है लिखा जाएगा और जब भी कोई भी आपके ग्रुप में आएगा तो, तो जैसे ही वो आपके ग्रुप को ओपन करके प्रोफाइल चेक करेगा तो यहाँ पे उसको डिस्क्रिप्शन देखने को मिल जाएगा। उसके बाद से यहाँ पे आपको म्यूट नोटिफिकेशन का एक ऑप्शन देखने को मिलता है। अगर आप इसे एनेबल कर देते हो तो आपके ग्रुप में जितने भी मैसेज आएंगे तो आपके मोबाइल फ़ोन में जितने भी मैसेज आएंगे उसका नोटिफिकेशन आपको नहीं मिलेगा जब तक कि आप इस ग्रुप को ओपन करके नहीं देखोगे, ठीक है। किसी प्रकार के नोटिफिकेशन टोन या आपको डिस्प्ले पे कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा अगर आप म्यूट नोटिफिकेशन को यहाँ पे एनेबल कर देते हो। इस पे आप जैसे एनेबल वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे ये पूछता है अगर आप इसे आठ घंटे के लिए म्यूट करना चाहते हो या एक सप्ताह के लिए या यहाँ पे ऑलवेज म्यूट करना चाहते हो, उसके हिसाब से यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हो। उसके नीचे यहाँ पे आपको एक कस्टम नोटिफिकेशन का एक ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पर आप जैसे क्लिक करोगे उसके बाद से यहाँ पे आपको यूज कस्टम नोटिफिकेशन वाले पहले ऑप्शन को तो यहाँ पे एनेबल करना पड़ेगा।
उसके बाद से यहाँ पे इस ग्रुप के नोटिफिकेशन टोन को आप स्पेशल किसी एक नोटिफिकेशन टोन को लगा पाओगे, ताकि आप उस स्पेशल टोन को जब भी सुनो तो आपको अलग से ही पता चल जाएगा कि आपका ग्रुप से मैसेज आया हुआ है। उसके नीचे यहाँ पे आपको एक वाइब्रेट का ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पर आप क्लिक करते हो तो आप अपने इस ग्रुप में जब भी मैसेज आएगा, जब भी कोई नोटिफिकेशन इसका आएगा, तो अगर आप इसके नोटिफिकेशन के साथ साथ इसमें वाइब्रेशन भी आएगा, तो अगर उसे आप ऑफ़ करना चाहते हो ऑफ़ कर सकते हो या आप इसे ऑन रख सकते हो। उसके नीचे यहाँ पे आपको एक लाइट का एक ऑप्शन देखने को मिलता है। आपके मोबाइल फ़ोन में कोई नोटिफिकेशन एलईडी दिया गया है तब आप उस नोटिफिकेशन एलईडी के कलर को चेंज यहाँ पे कर सकते हो कि जब भी आपके मोबाइल फ़ोन का डिस्प्ले ऑफ रहेगा और आपके इस ग्रुप में कोई मैसेज आएगा तो अगर आप कोई यहाँ पे कोई स्पेशल यहाँ पे कलर सेलेक्ट करके रखते हो तो वही कलर आपके मोबाइल फ़ोन में जब डिस्प्ले ऑफ रहेगा तो आपके मोबाइल फ़ोन में वो नोटिफिकेशन के टाइम वो जो एलईडी बॉल है वो ब्लिंकिंग करेगा इसी कलर में। तो इसके लिए ये वाला आपको ऑप्शन दिया गया है। अगर आपके मोबाइल फ़ोन में नोटिफिकेशन एलईडी दिया गया है, आरजीबी दिया गया है, तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो।
अब दोस्तों जैसे कि यहाँ पे मैं लाइट में जाता हूँ और यहाँ पे मैंने रेड को सेलेक्ट किया, ठीक है, रेड को सेलेक्ट कर लिया है। अब रेड को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं लाइट में यहाँ पे रेड सेलेक्टेड है। अब इस डिस्प्ले को मैं यहाँ पे ऑफ करता हूँ और सेम उसी नंबर से मैं यहाँ पे इस मोबाइल में एक मैसेज करता हूँ। देखिए मैसेज चला गया और यहाँ पे रेड बत्ती यहाँ पे इंडिकेट होना शुरू हो गया। तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों आप कर सकते हैं। अब चलिए इसके लाइट को यहाँ पे अभी देख सकते हैं रेड लाइट इंडिकेट हो रहा है। अब इसके हम कलर को यहाँ पे मैं चेंज करके अभी आपको दिखाता हूँ। जैसे कि यहाँ पे मैं ग्रीन कर देता हूँ, यहाँ पे मैं इसको ग्रीन कर देता हूँ, ठीक है, ग्रीन मैंने कर दिया। इसके डिस्प्ले को मैंने ऑफ़ कर देना है, इसके डिस्प्ले को मैं ऑफ़ कर देता हूँ। फिर से यहाँ पे एक मैसेज करता हूँ तो यहाँ पे आप देखिएगा कि यहाँ पे जो वो नोटिफिकेशन था वो ग्रीन यहाँ पे इंडिकेट होने लगा। तो तो कुछ इस प्रकार से आप इस नोटिफिकेशन लाइट को और कंट्रोल में कर सकते हैं और उसके बेनिफिट को उठा पाएंगे।
उसके नीचे यहाँ पे एक और ऑप्शन आपको देखने को मिलता है, use high priority notification. Actually इसका क्या बेनिफिट है, इससे क्या फ़ायदा है, नुकसान है, मैं आपको बताता हूँ कि जब भी आप अपने मोबाइल फ़ोन को यूज़ कर रहे होते हो तो आपके इस ग्रुप में जब भी कोई मैसेज आएगा, ठीक है, तो यहाँ पे जो ये मैसेज है यहाँ पे ऊपर की तरफ कुछ इस प्रकार से पॉपअप होकर के दिखता है। इससे अगर आप डिसेबल कर देते हो तो आपके अपने मोबाइल फ़ोन यूज करते टाइम ये वाला जो मैसेज इस ग्रुप में जब भी कोई मैसेज आएगा तो यहाँ पे डिस्प्ले पे वो मैसेज पॉपअप नहीं होगा मोबाइल यूज करते टाइम, अगर आप इसे डिसेबल कर देते हो। तो उसके बाद से यहाँ पे आपको बैक आ जाना है।
उसके बाद से यहाँ पे एक और ऑप्शन यहाँ पे आप देखने को मिलता है मीडिया विजिबिलिटी। तो इस मीडिया विजिबिलिटी का यूज़ क्या है, चलिए अब इसे हम जानते हैं। तो पहले इस मीडिया विजिबिलिटी पे आपके ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो इसका यही बेनिफिट है, आप चाहते हो आपके इस ग्रुप में जो भी वीडियो या फोटो वीडियो या डॉक्यूमेंट्स आए वो आपके गैलरी में शो हो, तो आपको यहाँ पे येस पे रहने देना है या डिफ़ॉल्ट पे रहने देना है। और अगर आप चाहते हो इस ग्रुप में जो भी फ़ोटो वीडियो आए वो आपके गैलरी में नहीं दिखाई दे, वो आपके मोबाइल फ़ोन के गैलरी में नहीं दिखाई दे, तो यहाँ पे आपको नो वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करके ओके पे क्लिक कर देना है। उसके नीचे यहाँ पे आपको एक और ऑप्शन देखने को मिलता है डिस्पेयरिंग मैसेज। इसका क्या बेनिफिट है, इसका कब यूज़ किया जाता है, इसका क्या यूज़ है, चलिए अब इसको देखते हैं। तो देखिए, अगर आप डिस्पेयरिंग मैसेज वाले ऑप्शन को यहाँ पे ऑन कर देते हो, चाहे 24 घंटे के लिए, चाहे 7 दिन के लिए, चाहे 90 दिन के लिए, तो होगा क्या कि इस ग्रुप में जो भी कोई मैसेज, फोटो, वीडियो जो भी कुछ आएगा इस ग्रुप में, तो वो 24 घंटे के बाद वो जो चीज़ है, वो चाहे फ़ोटो हो, चाहे वीडियो हो या मैसेज हो, वो अपने आप डिलीट हो जाएगा अगर आप इसे एंड ऑन कर देते हो तो। ठीक है, 24 घंटे के लिए ऑन करोगे तो 24 घंटे के बाद ये ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगा। 7 दिन के लिए करोगे तो 7 दिन के बाद ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगा। 90 दिन के लिए करोगे तो 90 दिन के बाद ये ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगा। तो इस डिस्पेयरिंग मैसेज का यही बेनिफिट है कि आपका जो मोबाइल फ़ोन का जो स्टोरेज है वो फुल नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे आप जो भी यहाँ पे टाइम सेट करोगे उसी टाइम के ये बाद ये ऑटोमेटिक इस ग्रुप में जो भी मैसेज, फ़ोटो, वीडियो रहेगा वो ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगा। इससे आपके मोबाइल फ़ोन का स्टोरेज है वो कभी फुल नहीं होगा। उसके बाद से यहाँ पे आपको एक ग्रुप सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिलता है, जो कि ये वाला जो सेटिंग्स है ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है, इसको आप बहुत अच्छे तरीके से देखिएगा। तो यहाँ पे आपको सबसे ऊपर वाला ऑप्शन पे देखने को मिलता है एडिट ग्रुप सेटिंग्स। इस पे आप जैसे क्लिक करिएगा तो यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट ऑल पार्टिसिपेट पे ये सिलेक्टेड रहेगा। तो अगर आप चाहते हैं कि इस ग्रुप का सेटिंग सिर्फ एडमिन कर पाए, सिर्फ आप कर पाए, तो यहाँ पे ओनली एडमिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। तो आपकी इस ग्रुप का जो फ़ोटो हो गया या जो नाम हो गया या कुछ किसी को एडमिन बनाना हो गया, तो इन सब सेटिंग्स को सिर्फ और सिर्फ एडमिन को हैंडल कर पाए, तो आपको ओनली एडमिन रखना है। अगर आप चाहते हो कि इससे सभी कोई कर दे, सभी कोई इस ग्रुप के सेटिंग्स को, नाम को, फ़ोटो को चेंज कर दे, जो भी चीज़ करना है वो करे, तो आपको ऑल पार्टीशन पे क्लिक कर देना है। ठीक है, तो यहाँ पे मैं ओनली एडमिन्स पे क्लिक करके ओके कर देता हूँ। उसके बाद से यहाँ पे एक और ऑप्शन आपको देखने को मिलता है सेंड मैसेज।
तो क्या सेंड मैसेज का ऑप्शन पे आप जैसे क्लिक करिएगा तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं ऑल पार्टीशन पे ये बाय डिफ़ॉल्ट सेट है। तो अगर आप चाहते हो कि, कि इस ग्रुप में सभी कोई मैसेज करे, मतलब कि जो एडमिन हो वो भी और जो एडमिन ना हो, जितने भी मेंबर हो वो भी, सभी के सभी इस ग्रुप में मैसेज कर पाए, वीडियो फोटोज़ भेज पाए, तो आपको यहाँ पे ऑल पार्टिसिपेंट्स पे रहने देना है और यहाँ पे आपको ओके कर देना है। लेकिन अगर आप चाहते हो कि सिर्फ इस ग्रुप में जो भी कुछ कोई भी मैसेज करे या फ़ोटो वीडियोस भेजे वो सिर्फ एडमिन ही भेजे, तो आपको यहाँ पे आपको ओनली एडमिन वाले ऑप्शन को यहाँ पे सेलेक्टेड रहने देना है। उसके बाद से यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है। उसके बाद से यहाँ पे आपको एक और ऑप्शन देखने को मिलता है एडिट ग्रुप एडमिन। तो इस वाले ऑप्शन पे जैसे क्लिक करिएगा तो यहाँ पे आप जिसको ग्रुप एडमिन बनाना चाहते हो उसको यहाँ पे आप सेलेक्ट करके आप इस ग्रुप का एडमिन बना सकते हो, ठीक है। उसके बाद से यहाँ पे आप देख सकते हैं एक और ऑप्शन देखने को मिलता है अप्रूव न्यू पार्टिसिपेंट्स। अगर आप इसको ऑन कर देते हो तो होगा क्या कि तो अगर कोई भी अगर इस ग्रुप के लिंक को शेयर करेगा किसी के पास इस ग्रुप में ज्वाइन होने के लिए, तो वो बंदा जैसे ग्रुप पे क्लिक करेगा वो डायरेक्ट ज्वाइन नहीं होगा उस लिंक पे क्लिक करके, उसको आएगा रिक्वेस्ट ज्वाइन ग्रुप का ऑप्शन। तो उस पे जैसे वो रिक्वेस्ट ज्वाइन पे क्लिक करेगा तो वो जो भी इस ग्रुप का एडमिन रहेगा उसके पास रिक्वेस्ट जाएगा। तो अगर वो एडमिन चाहेगा तो उसे अप्रूव कर सकता है, एक्सेप्ट कर सकता है, अगर चाहे तो उसे वो डी एक्सेप्ट कर सकता है, उसे हटा सकता है, ठीक है। अब चलिए यहाँ पे हम बैक हो जाते हैं। उसके बाद से यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टार्ट अ कम्युनिटी। अब चलिए इस पे हम बात करते हैं स्टार्ट अ कम्युनिटी क्या है और इसका यूज़ किस प्रकार से किया जाता है।
ये कम्युनिटी आखिर है क्या? तो जैसे कि हम एक एक पर्सन को जोड़ के एक WhatsApp group बनाते हैं, वैसे सेम एक से ज़्यादा ग्रुप को जोड़ करके एक कम्युनिटी बनाया जाता है। मतलब कि WhatsApp group बनाने के लिए बहुत सारे लोगों को हम ऐड करके एक WhatsApp group बनाते हैं, ठीक है। सेम वैसे ही एक व्हाट्सएप कम्युनिटी बनाने के लिए आपको बहुत सारे ग्रुप की ज़रूरत पड़ती है, यानी कि एक से ज़्यादा ग्रुप को आप जोड़ करके एक WhatsApp group के कम्युनिटी को बना सकते हैं। तो ये व्हाट्सएप कम्युनिटी उसी को हम बोलते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे स्टार्ट कम्युनिटी पे क्लिक करता हूँ, उसके बाद इस कम्युनिटी के जो भी हम फ़ोटो एक सेलेक्ट करना चाहते हैं तो सबसे पहले एक फ़ोटो को यहाँ पे हम ले लेते हैं। जैसा कि इस फ़ोटो को हमने ले लिया, उसी के सेम यहाँ पे हम कम्युनिटी का कुछ भी यहाँ पे नाम रख देते हैं और जो भी यहाँ पे हम कम्युनिटी के बारे में अपना लिखना चाहते हैं डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन लिख सकते हैं। उसके बाद से यहाँ पे आपको ये ग्रीन वाला एरो पे क्लिक करना है। उसके बाद से इस कम्युनिटी में आपको जिस जिस ग्रुप को ऐड करना है तो ऐड एग्जिस्ट ग्रुप का एक ऑप्शन देखने को मिलता है। तो आप ऐड एग्जिस्ट ग्रुप पे क्लिक करिएगा तो यहाँ पे आप जिन जिन ग्रुप को यहाँ पे सेलेक्ट करिएगा तो इन सभी ग्रुप को मिला करके आप एक कम्युनिटी बना सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं इस इस कम्युनिटी में मैंने तीन ग्रुप को ऐड कर दिया। उसके बाद यहाँ पे आप चेक मार्क्स पे क्लिक करता हूँ, ठीक है।
इस राइट वाले ऑप्शन पे मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं व्यू कम्युनिटी का एक ऑप्शन आपको देखने को मिलता है। इसमें मैं जैसे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें तीन यहाँ पे ग्रुप को मैंने जोड़ करके ये कम्युनिटी बनाया है। उसका ये प्रोफाइल पिक्चर है, ये उसका नाम है, यहाँ पे इस इनवाइट का लिंक एक ऑप्शन है, मेंबर का ऑप्शन है, ये एड ग्रुप का एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है। ठीक है, एक मैसेज या फ़ोटो कुछ भी मैं भेजूंगा तो उन सभी उन सभी के सभी कम्युनिटी के ग्रुप है, उन सभी के सभी ग्रुप में वो सारा का सारा मैसेज अपने आप फॉरवर्ड हो जाएगा। ठीक है, ठीक है, तो कम्युनिटी के बारे में हमने समझ लिया।
उसके बाद से यहाँ पे आपको एड पार्टिसिपेंट्स का एक ऑप्शन देखने को मिलता है। इस पर क्लिक करके आप किसी भी को किसी को भी यहाँ पे इस ग्रुप में ऐड कर सकते हो। उसके बाद से इनवाइट वी आई ए लिंक का एक ऑप्शन देखने को मिलता है। इस पर आप जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो डायरेक्ट इस लिंक पे क्लिक करके आप इसे डायरेक्ट इसे आप जहाँ भी सेंड करना चाहते हो सेंड कर सकते हो। उसके बाद सेंड लिंक वी आई ए व्हाट्सअप पे क्लिक करके आप व्हाट्सअप पे इस लिंक को शेयर कर सकते हो। उसके बाद से यहाँ पे कॉपी लिंक पे क्लिक करके आप इस ग्रुप के लिंक को कॉपी कर सकते हो। उसके नीचे यहाँ पे शेयर लिंक्स पे क्लिक करके आप इसे शेयर कर सकते हो। उसके नीचे यहाँ पे क्यू आर कोड अगर आपको पता करना है तो यहाँ पे क्यू आर कोड पे क्लिक करके आप इसके क्यू आर कोड को भी शेयर कर सकते हो। उसके बाद से यहाँ पे रीसेट लिंक पे क्लिक करके आप अपने ग्रुप के लिंक को भी रीसेट कर सकते हो। अब चलिए ये जानते हैं कि आप किस प्रकार से किसी ग्रुप से आप निकल सकते हो, बाहर कैसे निकलोगे या किसी और को किस प्रकार से आप ग्रुप से बाहर निकाल सकते हो। सबसे पहले जानते हैं कि हम किस प्रकार से किसी ग्रुप में किसी मेंबर को आप बाहर निकाल सकते हो, ग्रुप से हटा सकते हो। तो सबसे पहले उनको सेलेक्ट कर लेना है जिनको आपको इस ग्रुप से बाहर निकालना है। तो मैंने मान लीजिए इसको बाहर निकाला इस ग्रुप से, इसको मैंने सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद से यहाँ पे आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा मिलेगा रिमूव का। इस पे आप जैसे क्लिक करोगे उसके बाद यहाँ पे ओके पे क्लिक करोगे तो ये वाला जो इंसान है, ये जो पर्सन है, इस ग्रुप से रिमूव हो चुका है, इस ग्रुप से निकल चुका है। अगर आप इस ग्रुप से खुद निकलना चाहते हो, खुद बाहर निकलना चाहते हो इस ग्रुप से, तो यहाँ पे आपको एक नीचे की तरफ यहाँ पे एग्जिट ग्रुप का एक ऑप्शन देखने को मिलता है। इस पे क्लिक करके आप, आप इस ग्रुप से बाहर इजीली निकल पाओगे।
अब दोस्तों इस video में अभी तक हमने जितने भी, भी ग्रुप के सेटिंग्स को, जितने भी ग्रुप के फीचर के बारे में यहाँ पे अभी बात की है, वो सारा का सारा फीचर, वो सारा का सारा सेटिंग्स इस ग्रुप इन्फो वाले सेक्शन का था। उसके बाद से यहाँ पे एक और ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलता है ग्रुप मीडिया का। इस ग्रुप मीडिया पे आप जब भी क्लिक करते हो तो यहाँ पे इस ग्रुप में जो भी फ़ोटोज़, डॉक्यूमेंट्स, वीडियोज़ भेजा गया है, आया है, उसको यहाँ से आप इजीली देख सकते हो। जैसे कि यहाँ पे मीडिया पे आप देख सकते हो डॉक्यूमेंट्स, लिंक्स, जो भी इस ग्रुप्स में आया होगा वो सारा का सारा चीज़ यहाँ पे आप इजीली देख सकते हो। उसके बाद से यहाँ पे एक और सर्च का ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसको हम लोगों ने ऑलरेडी पहले ही इस video में समझ चुके हैं। उसके बाद से यहाँ पे म्यूट नोटिफिकेशन को भी हमने ऑलरेडी कवर अप कर लिया है। उसके बाद से यहाँ पे डिस्पेयरिंग मैसेज को भी हमने ऑलरेडी इस video में मेंशन कर लिया है। उसके बाद से यहाँ पे वॉलपेपर का एक ऑप्शन देखने को आता है जो कि हमने इस वीडियो में अभी कवर नहीं किया है। वॉलपेपर पर क्लिक करनी है। यहाँ पे आप इस ग्रुप में जो भी वॉलपेपर सेट करना चाहते हैं उस वॉलपेपर को इसलिए यहाँ पे सेट वॉलपेपर पे क्लिक करके इस ग्रुप में अपने वॉलपेपर को सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद से यहाँ पे फिर से नेक्स्ट आते हैं। उसके बाद से यहाँ पे एक मोर का ऑप्शन देखने को मिलता है। मोर वाले ऑप्शन पे क्लिक करिएगा तो यहाँ पे एक रिपोर्ट का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। अगर आपको ऐसा लगता है कि इस ग्रुप में जो भी चीज़ें आ रही हैं, मीडिया, फ़ोटो, फाइल या कुछ भी जो भी इंफॉर्मेशन दिया जा रहा है वो बिल्कुल बिल्कुल स्कैम है, बिल्कुल गलत, बिल्कुल फ्रॉड है, तो आप इस पे रिपोर्ट पे क्लिक करके आप इस ग्रुप को रिपोर्ट कर सकते हैं। उसके बाद से यहाँ पे फिर से आप मोर पे जाते हैं तो यहाँ पे एक और आपको एग्जिट ग्रुप का एक ऑप्शन देखने को मिलता है। इस एग्जिट ग्रुप पे क्लिक करके उसके बाद से फिर से यहाँ पे एग्जिट पे क्लिक करोगे तो आप इस ग्रुप से बाहर निकल जाओगे। उसके बाद से यहाँ पे एक और यहाँ पे क्लियर चैट का ऑप्शन देखने को मिलता है। इस पे क्लिक करके आप एक साथ में इस ग्रुप में जितने भी मैसेज, फोटो, डॉक्यूमेंट्स आए हैं सभी को एक साथ क्लियर करके इसको सभी को डिलीट कर सकते हो। लेकिन अगर आप चाहते हो कि इस ग्रुप में जितने भी मैसेज आया सिर्फ वही डिलीट होके जो फोटो, वीडियो और डॉक्यूमेंट्स वाला चीज़ हो, जो डॉक्यूमेंट्स हो वो डिलीट ना हो, तो यहाँ पे आपको ये जो चेक मार्क्स लगा है इस चेक मार्क्स को हटा देना है। उसके बाद क्लियर चैट पे क्लिक करना है। ऐसा अगर आप करते हो तो आपके ग्रुप में जितने भी फोटो, वीडियोस या डॉक्यूमेंट्स है वो डिलीट नहीं होगा, वो आपके फाइल मैनेजर में सेव रहेगा। सिर्फ और सिर्फ इस ग्रुप में इसे दिखाएगा कि हाँ ये सारा का सारा डिलीट हो चुका है। अगर आप ये चाहते हो कि फ़ोटो, वीडियो और डॉक्यूमेंट्स भी सारा का सारा डिलीट हो जाए, सारा का सारा क्लियर हो जाए, तो यहाँ पे आपको सिंपली इसमें चेक मार्क्स करके उसके बाद से यहाँ पे क्लियर चैट पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो वो सारा का सारा चीज़ बिल्कुल यहाँ से व्हाट्सएप पे भी इस ग्रुप से भी डिलीट हो गया और आपके मोबाइल फ़ोन के फाइल मैनेजर से भी डिलीट हो जाएगा। उसके बाद से यहाँ पे आपको एक एक्सपोर्ट चैट का एक ऑप्शन देखने को मिलता है। इसका यूज़ आप तब कर सकते हो कि अगर आप इस ग्रुप के सभी चैट को या वीडियो फोटो फाइल को किसी को पास भेजना चाहते हो कि वो देख पाए कि इस ग्रुप में क्या-क्या बातें हो रही है, कौन-कौन सी फ़ोटो वीडियो आ रही है। अगर आप उसको किसी के पास भेजना चाहते हो तो यहाँ पे एक साथ में एक साथ में उन सभी मैसेज को, उन सभी वीडियोस को, इस ग्रुप में सभी जितने भी डिटेल्स है सबको भी यहाँ पे भेजना चाहते हो तो यहाँ पे एक्सपोर्ट चार्ट पे क्लिक करके तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे ये मुझसे पूछा जा रहा है कि क्या इंक्लूडेड मीडिया, क्या आप इसमें मीडिया के साथ जैसे कि फ़ोटो, डॉक्यूमेंट्स, वीडियो के साथ इसे भेजना चाहते हैं या विदाउट मीडिया यानी बिना फ़ोटो वीडियो डॉक्यूमेंट्स के भेजना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पे इंक्लूडेड मीडिया पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद जिसके पास मुझे भेजना है उसके पास यहाँ पे मैं भेज देता हूँ। तो कुछ इस प्रकार से ये फाइल बन करके चला जाएगा जिसके पास आप भेजना चाहते हैं। तो मैंने इसे भेज दिया। अब जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने जो यहाँ पे जो फाइल भेजा था ये यहाँ पे आ चुका है। मैं इसे जैसे डाउनलोड करके यहाँ पे ओपन करूँगा तो आप देख सकते हैं कि ये सारा का सारा जो इन्फॉर्मेशन था ये मेरे को यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद से यहाँ पे आपको एड शॉर्टकट का एक और ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो ये एड शॉर्टकट ऑप्शन क्या है, चलिए इसको हम देखते हैं। तो यहाँ पे आप जैसे ही एड शॉर्टकट पे क्लिक करोगे तो इसके बाद से यहाँ पे आपको अलाउ कर देना है।
उसके बाद से यहाँ पे आप देख सकते हो आपके जो होम स्क्रीन पे यहाँ पे आपके मोबाइल फ़ोन में दिखाई देगा। तो इसका ये बेनिफिट है कि आप बिना व्हाट्सअप एप्लीकेशन को ओपन किए बिना इसमें डायरेक्ट इस पे इस ग्रुप वाले आइकन पे जैसे क्लिक करोगे तो इसमें डायरेक्ट आप इसमें एंटर हो पाओगे। तो जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं।
सो माय डियर फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैंने WhatsApp group से रिलेटेड ए से लेकर के जेड तक, यानी बेसिक से लेकर एडवांस तक सभी सेटिंग्स के बारे में फुल एक्सप्लेन किया, सभी को अच्छे तरीके से समझाया। तो मेरे इस कड़े मेहनत के लिए इस वीडियो को प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अगर आप चाहते हैं आगे भी ऐसे ही नॉलेजेबल बेहतरीन बेहतरीन वीडियो पाना चाहते हैं तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और साथ ही इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको इस वीडियो में से कौन सी सेटिंग्स आपको बिल्कुल नया लगा जो कि आपको पहले से पता नहीं था। और साथ में ये भी बताइएगा कि इसमें से कौन-कौन से सेटिंग्स आपको पहले से भी पता था। और साथ ही अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड या किसी और टॉपिक से रिलेटेड कोई सा भी प्रश्न हो, कोई सा भी क्वेश्चन हो तो आप हमें ज़रूर से पूछिएगा, मैं उस पर एक वीडियो बना करके आपके प्रॉब्लम का सोल्यूशन दे दूंगा। तो मिलते हैं किसी और अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। Thanks for watching, good bye.